यह कहा जाता है कि वो पौज के देश के सच्चे कमांडर अंचीफ थे उनके सामने वो मार्च पास्ट होगा जहांकिया निकलेगे और इस वक्त प्रदानमंत्री नरीन मोदी एक बार फिर से दर्शकों को बता दूँ जो टोपी पहनी है वो उत्तराखन में ग्राम्म कमल लग पूजा में इसका बड़ा इस्तिमाल होता है और जो स्टोल इस वक्त प्रदानमंत्री ने पहना है यह मनेपूर का खास उसका चिन और पहचान है और यह भी देखिए कि मास्क लगाए हुए हैं प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी देश को एक बड़ा संदेश यहां से देन प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी वार वेमोरियल से अब रवाना हो चुके हैं और बस अब देखिए आप यह देखिए डिजिटल बुक में वो अपने कमेंट्स को दर्च करेंगे और उसके बाद यहां से वो प्रस्थान करेंगे राजपत के लिए और इस बार पहली बार यह राश्टरीय समरिस्मारक की डिजिटल आगन्तुक पुस्थिका है जिसमें की प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी डिजिटल पैन से अपने कमेंट्स लिखते हुए यह आप देखिए ये डिजिटल विजिटर बोक है जिसमें प्रदानमंत्री नरेन रुमोदी अपना रिमाक इस वक्त लिख रहे हैं ये पल उनके लिए खास इसलिए भी है क्योंकि सेंट्रल विस्ता के तहट नए राजपत पर बहुत शांदार भव्य तस्वीर है हिंदुस्तान को दिखने व पिछटर विमान फ्लाइपास्ट करेंगे परेड में पांच रफेल एक साथ विनाश फॉर्मेशन के साथ राजपत पर उडान भरेंगे सत्रे जैगवार लड़ाकू विमान पिछटर संख्या के आकार में उडान भरेंगे शोगना अदभुत तस्वीर ये देखिए नाशनल वर मेमोरियल की अदभुत विहंगम दृष्ट इसवक दरशक देख रहे हैं प्रदान मंत्री नरेन रुमोदी का काफिला आप ये देखिए पूरा निकलेगा और राजपत की तरफ का रुख होगा और वहीं से आप की ताकत और जाकी आपको अलग-अलग अंदाज में नजर आएगी और ये अप प्रदान मंत्री नरेन रुमोदी अपनी गाड़ी में बैठते हुए और मुझे लगता है रुबिका 10 बच के 13 मिनिट हो चुके हैं 10 बच के 15 मिनिट पर प्रदान मंत्री नरेन रुमोदी को राजपत पहुँचना है 10 बच के 18 मिनिट पर राश्ट्रपती का आगमन होना है और जैसे कि मैंने पहले भी जिक्र किया कि minute to minute ये कारिकरम तै होता है प्रदान मंत्री यहां से निकल चुके हैं आप देख सकते हैं कार का दर्वाजा बंध होते हुए लगवग 2-3 मिनिट का वक्त लगेगा प्रदान मंत्री को पहुँचते हुए और जिस खुबसूरत द्रश्चे का जिक्र रुमे का लगातार कर रही थी वो आपके सामने औ वो जगे होती है जहां पर जब भी कोई राष्ट्र नेता या कोई बड़ा डिनिटरी पहुँचता है तो वो वर मेमोरियल पर जाता है और अब 2019 के बाद से भारत में भी यह राष्ट्रिय समर जो समारक है वो तयार हो चुका है और आज गरतंत्र दिवस के मौके पर गती को प्राप्त जो सैनिक हुए है इस पूरे साल में और जैसा शोबना बता रही थी अब वो तस्वीरे आने लगेंगी जब आपको राश्पती श्री रामनात कोविन जो है वो दिखेंगे जब शांदार उनके अंगरक्षक जो है उनको उनका इस्तक्बाल करने के लिए उनको अकंपनी करने के लिए आपको दिखाई देंगे लेकि ये प्रदानमंत्री नरेन रुमोदी उस डिजिटल विजिटर बुक में अपने रिमार्क्स डालते हैं वे सारे खास मेमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं नौसेना की जानकार, कोमडौर, जीजे सिंग सहाब, थलसेना की जानकार, मेजर जेनरल संजय मेस्टन और वायू सेना की जानकार, एय मार्शल आनिल खोसला साहब, सबसे पहले मैं शुरुवात मेजर जेनरल मेस्टन आपसे करना चाहूंगी, ये इस बार की जो तस्वीरे हैं और इस बार की जो भव्यता है, वो कैसे बाकी साल उसे अलहिदा और अलग इस वक्त आपको नजर आ रही है जैनल मैसली का जी काफी चीजे इस टाइम फर्क है पहली बात तो आपको पता है कि इस टाइम जो फ्लाइब पास्ट है वो 75 एरक्राफ्ट से करेंगे और बल्कि जो एरफोर्स से मेरे को बताया गया था कि तक्रीवन सौ जहास होएंगे जो पार्टिसिपेट करेंगे लेकिन जो 75 का तो फ्लाइब पास्ट है और मेरे को यह भी बताया गया कि वो मेगना नदी थी जो बंगलादेश में थी तो उसके अधार पर इसका फॉर्मेशन होगा और दूसरा डकोटा उसके दुवारा वो दिखाये ज जो टंगेल जो एरड्रॉप हुआ था जो 50 इंडिपेंडेंट पैरा ब्रिगेड ने बंगलादेश में किया था तंगेल में एरड्रॉप किया था तो उसके बारे में भी वो दर्शाय जाएगा मत्तब वो एरड्रॉप तो नहीं दर्शाय जाएगा लेकिन एरक्राफ्ट जो डकोटा जिन्होंने उसमें जेनरल आपको बस कुछ अब एबी पी नियूज आपको रखे आगे